हाय दोस्तों, मैं अभिनय यादव आज आप लोगों को पद पढ़ाऊंगा। काव्य खंड का है पहला चैप्टर। इनके रचयिता जो है सूरदास हैं। सूरदास का जन्म जो है चौदह सौ अठहत्तर में माना जाता है। एक मान्यता के अनुसार इनका जन्म मथुरा के निकट रुनकता में या रेणुका क्षेत्र में, जबकि दूसरी मान्यता के अनुसार उनका जन्म स्थान दिल्ली के पास सीही माना जाता है। रहा महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्य सूरदास अष्टछाप के कवियों में सर्वाधिक प्रसिद्ध थे। वे मथुरा और वृंदावन के बीच गऊघाट में रहते थे। श्रीनाथ श्रीनाथ जी के मंदिर में भजन कीर्तन भजन कीर्तन करते थे। पंद्रह सौ तिरासी में पारसौली में उनका जो है निधन हो गया। उनके तीन ग्रंथों में सूरदास सहित उनके उनके तीन ग्रंथ थे, जैसे सूरदास, फिर उसके बाद साहित्य लहरी और सूर्य। सरावली में सूरदास ही सर्वाधिक लोकप्रिय हुआ था। खेती और पशुपालन वाले भारतीय समाज में दैनिक अंतरंग चित्र और मनुष्य स्वाभाविक वृत्तियों के चित्र सूर में कविता मिलता था। सूर वात्सल्य और श्रृंगार के श्रेष्ठ कवि माने जाते थे। कवि और गोपियों का प्रेम सहज मानवीय प्रेम की प्रतिष्ठा करता था। सूर ने मानव प्रेम को गौरव गाथा के माध्यम से सामान्य मनुष्यों से हीनता बोध मुक्त किया था, उनमें जीने का ललक पैदा की। उनकी कविता एक ब्रज भाषा निखारा हुआ रूप है, चली आ रही है। लोकगीतों की परंपरा श्रेष्ठ कड़ी है। प्रश्न उत्तर क्या है इसमें? गोपियाँ उद्धव, गोपियाँ द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने का क्या व्यंग निहित है? गोपियाँ द्वारा उद्धव को भाग्यवान करने का यह व्यंग निहित है कि उद्धव वास्तव में भाग्यवान न होकर अति भाग्यवान भाग्यहीन वे कृष्ण रूपी सौंदर्य तथा प्रेम रस के रस सागर में सानिध्य में रहते हुए भी असीम आनंद से वंचित है। वे प्रेम प्रेम में बंधन के एवं मन के प्रेम अनुरक्त होने की सुखद अनुभूति पूर्णतया परिचित है। उद्धव के व्यवहार की तुलना किस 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 से की गई है? गोपियाँ, गोपियों ने उद्धव के व्यवहार की तुलना निम्नलिखित उदाहरण से की गई है। गोपियों ने उद्धव की व्यवहार की तुलना कमल के पत्ते जो जल में रहते हुए भी प्रभावित नहीं होता है और वह जल में तेल के मटके के समान है जिस पर एक भी बूंद नहीं टिक पाता है।
गोपियाँ ने किन किन उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उलाहने दिए हैं? गोपियाँ ने अनेक उदाहरण के माध्यम से उद्धव को उलाहने दिए हैं। जैसे गोपियाँ उद्धव के व्यवहार के कमल के पत्ते के समान बताती हैं, जो पानी में रहकर अछूता रहता है, यानी प्रेम की मूर्त कृष्ण के संग रहकर अर्थ नहीं जान पाए। गोपियाँ बड़े बड़भागी कहती हैं, जो कृष्ण में कृष्ण के संग रहकर भी प्रेम के बंधन से मुक्त हैं, उनके प्रेम के मायने नहीं पता है। वे उद्धव के योग संदेश को कड़वी ककड़ी के समान बताती है, उनमें नहीं खो जाती है, यानी उनकी बातों में नहीं समझ सकती है। उद्धव द्वारा किए योग संदेश के गोपियाँ विरह की विरह अग्नि में घी का काम कैसे किया है? गोपियाँ श्री कृष्ण के आगमन की आशा में बेचैन थी। वह एक एक दिन गिन रही थी और तन मन को व्यवस्था से चुपचाप करा रही थी। कृष्ण के प्रेम रस में डूबी थी, परंतु कृष्ण ने स्वयं न आकर योग को संदेश देने के लिए उद्धव को भेज दिया था। विरह की अग्नि में जलती हुई गोपियाँ का जब उद्धव से कृष्ण को भूल जाने का योग साधना करने का उपदेश देना प्रारंभ किया, तब गोपियाँ की विरह वेदना भी और भी बढ़ गई। इस प्रकार उद्धव द्वारा दिए गए योग संदेश गोपियाँ की विरह की अग्नि में घी का काम कर दिया था। मर्यादा न लही के माध्यम से कौन सी मर्यादा न रहकर बात की जा रही है? मर्यादा न लही के माध्यम से प्रेम की मर्यादा न रहने की बात की जा रही है। कृष्ण के मथुरा चले जाने के बाद गोपियाँ उनके वियोग में जल रही हैं। कृष्ण के आ जाने पर विरह वेदना मिट सकती है, परंतु कृष्ण स्वयं न आकर उद्धव को योग संदेश के साथ भेज दिया था, जिसने गोपियों के उनकी मर्यादा की त्याग उनकी मर्यादा को त्याग करने के लिए आतुर कर दिया था। इसके बाद छठवां क्वेश्चन क्या है कि कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम के गोपियों ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया था? गोपियाँ ने कृष्ण गोपियाँ ने कृष्ण के प्रति अपने अनन्य प्रेम के विभिन्न प्रकार दिखाया था। जैसे गोपियाँ ने अपनी तुलना में चींटियों के समान की जो गुड़ पर आसक्त होकर चिपट जाती हैं और स्वयं को छुड़ा नहीं पाती हैं, वहीं पर प्राण भी त्याग देती हैं। उन्होंने खुद को हरिल पक्षी और हरिल पक्षी व श्री कृष्ण को लकड़ी की भांति बताया है। जिस प्रकार हरिल हरिल पक्षी सदैव अपने पंजे में कोई लकड़ी अथवा तिनका पकड़े रहता है, उसे किसी भी दशा में नहीं छोड़ता। उसी प्रकार गोपियाँ ने गोपियाँ भी मन, क्रम और वचन से कृष्ण के हृदय में दृढ़ता पूर्वक बसा लिया है। वे जागते सोते स्वप्न स्वप्न में दिन रात कृष्ण की रट लगा रखी है।
गोपियाँ ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों लोगों को देने की बात कही है? उत्तर है गोपियाँ ने उद्धव से योग की शिक्षा ऐसे लोगों को देने की बात कही है जिनका मन चंचल है, जिनका मन चंचल है, इधर उधर भटकता है। उद्धव द्वारा योग के संदेश में मन एकाग्रत का उपदेश देता है, परंतु गोपियाँ के मन में श्री कृष्ण के अनन्य प्रेम से पहले ही एक, एक एकाग्र। इस प्रकार योग साधना का उपदेश उनके लिए निरर्थक। योग आवश्यकता तो उन्हें जिनका मन स्थिर नहीं हो पाता है, इसलिए गोपियाँ चंचल के समान वह लोगों को योग उपदेश बताने, योग उपदेश देने की बात करती है। आठवां प्रश्न यह है कि प्रस्तुत पदों में प्रस्तुत पदों के आधार पर गोपियाँ की योग साधना के प्रति दृष्टि को स्पष्ट करें। गोपियाँ ने योग साधना के निरर्थक बताया है और उनके अनुसार यह उन लोगों उन लोगों के लिए जिनका मन अस्थिर है, परंतु गोपियाँ के हृदय तो श्री कृष्ण के अस्थिर, वे भक्ति में पूरी तरह समर्पित है। योग ज्ञान के लिए कड़वी ककड़ी के समान जिसका खाना बहुत ही मुश्किल, जिसका खाना बहुत ही मुश्किल और यह ज्ञान गोपियाँ के लिए बीमारी का कुछ नहीं है। नौवां क्वेश्चन यह है कि गोपियाँ के अनुसार राजा धर्म को क्या होना चाहिए? गोपियाँ के अनुसार राजा धर्म को एक राजा धर्म की वह प्रजा को न सताए और प्रजा के सुखों का ख्याल रखे। दसवां क्वेश्चन है, गोपियाँ को कृष्ण में ऐसे कौन सा परिवर्तन दिखाई दे दिया कि जिनके कारण वह वे वे अपना मन वापस पा पा लेने की बात करती हैं। गोपियाँ को लग गोपियों को लगता है कि श्री कृष्ण अब राजनीतिक सीख लिए हैं, उनकी बुद्धि पहले से अधिक चतुर हो गई है। वे पहले पहले वे प्रेम का बदला प्रेम से चुकाते थे, परंतु अब मर्यादा भूलकर योग संदेश देने लगे हैं। कृष्ण पहले दूसरों को कल्याण के लिए समर्पित रहते थे, परंतु अब अपना भला ही देख रहे हैं। उन्होंने पहले दूसरों के अन्याय से लोगों को मुक्ति दिलाने का काम किया है, परंतु अब नहीं। श्री कृष्ण गोपियों से मिलने के लिए बजाय योग की शिक्षा देने के लिए उद्धव को भेज दिया था। श्री कृष्ण ने एक इस कदम से गोप इस कदम से गोपियों के मन में ही आहत हुआ था कि श्री कृष्ण आए। परिवर्तन को देखकर गोपियाँ को श्री कृष्ण के अनुराग वापस ले लेना लेना चाहती है। गोपियाँ ने अनेक वाक् चतुर्थ के आधार पर ज्ञानी उद्धव को परास्त कर दिया। उनके वाक् चतुर की विशेषताएँ लिखिए। गोपियाँ वाक्य चातुर्य की विशेषताएँ इस प्रकार है कि साहसी साहसी में जो गोपियाँ पूरी तरह से निडर हैं, उद्धव को कोसने का परहेज नहीं करती, उनके योग साधना का संदेश कड़वी ककड़ी की बीमारी बताती है। व्यंग व्यंगतमक व्यंगत्मकता गोपियाँ ने बड़े ही प्रभावशाली ढंग से व्यंग करती हैं कि वे उद्धव बड़भागी कहती हैं, चूँकि वह श्री कृष्ण के पास जाकर, पास रहकर भी प्रेम से अछूते यह कहकर उद्धव को उपहास करती हैं। अस्पष्टता, वे अस्पष्ट शब्द से उद्धव उद्धव को बताती हैं कि वे कृष्ण के कृष्ण के प्रेम में पूरी तरह से लीन हैं, इसलिए उनके योग संदेश में उन पर कुछ असर नहीं पड़ने वाला। संकलित पदों को ध्यान में रखते हुए भ्रमर नृत्य का मुख्य विशेषताएँ बताएँ। भ्रमर गीत का मुख्य विशेषता यह है कि निगूढ़ निगूढ़ और निराकार भक्ति में ज़्यादा सगुण और साकार भक्ति का ज़्यादा महत्व दिया गया है। योग साधना का महत्व प्रेम की एकानिष्ठा के समान कम है। गोपियाँ विरह वेदना झेल रही हैं। गोपियाँ ने सरलता, मार्मिकता, उपालंभ, व्यंग व्यंग्यात्मक तर्क शक्ति आदि द्वारा उद्धव को योग साधना की तुच्छ सिद्ध किया है। गोपियाँ ने खुद हरिल पक्षी व श्री कृष्ण की लकड़ी भांति बताकर अनन्य प्रेम का परिचय दिया है। अनुप्रास, उपमा, दृष्टा, रूपक, व्यतिरेक, विभावना, अतिशयोक्ति आदि अनेक अलंकारों का सुंदर प्रयोग किया है। शुद्ध या साहित्यिक ब्रजभाषा का प्रयोग हुआ है। इसमें भी संगीतमयता का गुण सहज दृष्टि होता है। रचना और अभिव्यक्ति के हिसाब से गोपियाँ ने उद्धव के सामने तरह तरह के तर्क दिए हैं। आप अपनी कल्पना की ओर से तर्क दीजिए। हमारी तर्क यही है कि गोपियाँ उद्धव के सामने तरह तरह के तर्क इसलिए देखिए हम निम्न दे सकते हैं। प्रेम की विरह प्रेम की विरह की वेदना साथ योग साधना की शिक्षा देना कहाँ है और न्याय है, कहाँ का न्याय है। अपनी बात पूरी न करना, अपनी बात पूरी न कर पाने पर कृष्ण धोखेबाज हैं और कृष्ण अपने प्रेम करने वाले संगों के योग साधना पाठ क्यों नहीं पढ़ाते हैं। अगला है कि उद्धव ज्ञानी थे, नीति की बातें जानते थे। गोपियाँ के पास ऐसी कौन सी शक्ति थी कि जो उनके वाक्चातुर्य में मुखरित हो उठी। उत्तर है कि गोपियाँ के पास उनके मन श्री कृष्ण के लिए प्रेम तथा भक्ति की अद्भुत शक्तियाँ थीं, जिस कारण उद्धव जैसे ज्ञानी को भी उन्होंने अपने तर्कों से हरा दिया था। पंद्रहवां क्वेश्चन यह है कि गोपियाँ ने गोपियाँ ने यह क्यों कहा कि हरि अब राजनीतिक पढ़ाए हैं? क्या आपको गोपियाँ गोपियों के इस कथन का विस्तार समकालीन राजनीति में नजर स्पष्ट कीजिए।
गोपियाँ ऐसा इसलिए कहती हैं क्योंकि वह श्री कृष्ण उनके प्रेम को भुलाने की बात ना करके उद्धव द्वारा योग संदेश का माध्यम अपनाने को कह रहे हैं। गोपियाँ के इस कथन में हरि हरि अब राजनीतिक पढ़ पढ़ आए हैं। आज की राजनीतिक नज़र आ रहा है। आज की राजनीतिक के नेताओं के मुद्दे के बारे में साफ़ साफ़ नहीं कह सकते। मुद्दे को घुमा फिरा कर पेश करते हैं, घुमा फिरा कर बताते हैं। इसके साथ ही मेरा वीडियो समाप्त होता है। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।